कि नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि तेलमा-a.m. टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है तेलमा-a.m. टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और तेलमा-a.m. टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Telma A.M.Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Telma A.M.Tablet को लेना recommended नहीं होता है Telma A.M.Tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है Telma A.M.Tablet के अंदर salt composition Telmisartan और amlodipine होता है तेलमा एम टैबलेट का उपयोग हाइपरटेंशन को ठीक करने के लिए किया जाता है यानि जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए तेलमा एम टैबलेट का उपयोग किया जाता है तेलमा एम टैबलेट ब्लड प्रेशर को कम करती है और दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने के रिस्क को कम करती है क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से किड्नी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का रिस्क अधिक हो जात इसके अलावा लमबे समय तक बलड प्रेशर अधिक रहने की वज़े से आंखों की बलड वेसल भी डैमेज हो सकती हैं, और आंखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती हैं. एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो क टेलमा एम टैबलेट की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में टेलमा एम टैबलेट की वजह से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं। जैसे सिरदर्ध, शरीर में ठकान होना, उल्टी आने का मन होना, हाथों वपैरों में सूजन, पेट में दर्ध, चक्कर आना, घबराहट, दस्थ और मींड अधिक आना आधी साइड इफेक्ट्स तेलमा ए-म टैबलेट की वज़र से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की तेलमा ए-म टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। दिसकस करेंगे की तेलमा ए-म टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। तेलमा ए-म टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर टेलमा एम टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। टेलमा एम टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको टेलमा एम टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना टेलमा एम टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को टेलमा एम टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका तेलमा एम टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। कर दो झाहते हैं।